हेलो फ्रेंड्स, मैं रोशन प्रजापति एक बार फिर से आपका आज की हमारी इस वीडियो में स्वागत करता हूं। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम जिलेवार रैंक को 2.1 में अपडेट करने वाले हैं। इसको कैसे अपडेट करेंगे, यहाँ जो हमारी जीएफ है और एनजीएफ दोनों का रैंक दिखाया जा रहा है। तो हम चाहते हैं कि जो कैंडिडेट जीएफ का है उसे सिर्फ जीएफ का ही रैंक दिखे और जो एनजीएफ का है उसे एनजीएफ का रैंक दिखे। प्लस इसमें मेल है जो उसे मेल का ही डेटा दिखे और जो फीमेल है उसे फीमेल का ही डेटा दिखे। तो आज के इस वीडियो को शुरू करने से पहले हम कुछ पिछली वाली जो हमारी वीडियो है मैं उसकी इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा, कट ऑफ के बारे में इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा। इसलिए यदि आप हमारे नए व्यूअर्स हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना और जो हमारे पुराने व्यूअर्स हैं, पुराने सब्सक्राइबर हैं, वो चाहें तो इस वीडियो को थोड़ा सा स्किप कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, पिछली वीडियो में हमने कट ऑफ के बारे में चर्चा की थी, आपको बताया था ये कहाँ मिलेगी और इसे मैंने ही तैयार किया है। इसमें 7000 प्लस कैंडिडेटों के नाम हैं जो हमने सिलेक्ट कर रखे हैं, उनकी सिलेक्ट कैटेगरी भी यहाँ दे रखी है, ये सिलेक्ट कैटेगरी है और इनका नाम है, कैंडिडेट का roll number, rank, score, original category, gender, जैसा डेटा आपको टीआरसी ने दिया था सेम वही डेटा हमने यहाँ उठा लिया है। स्टेटस भी आपने दे रखा है कि आप एनजीएफ हैं कि नॉन एनजीएफ हैं, गेस्ट फैकल्टी हैं, और आपकी सिलेक्ट कैटेगरी हमने टीआरसी जैसे देती है वैसे ही दी है। यह 161 पेज की पीडीएफ है और गेस्ट फैकल्टी की भी पीडीएफ है और वेटिंग वाली पीडीएफ। यदि आपने अभी तक हमारी इस पीडीएफ में अपना नाम नहीं देखा है तो आप इसे जरूर देख लें। आपको ये कहाँ मिलेगी हम आपको बता देते हैं। फ्रेंड्स, आपको गूगल पर सर्च करना है www.gkquestionin.com। ऐसे ही आप सर्च करेंगे तो हमारी वेबसाइट का पेज खुल सामने आ जाएगा। इसमें आपको मध्य प्रदेश वर्ग तीन सेकंड काउंसलिंग की कट ऑफ देखने के लिए यहाँ एक पेज मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे आपको ये वाला पेज सामने दिख जाएगा। यहाँ पीडीएफ देखने के लिए आपको एक लिंक दिया है, अपना नाम कट ऑफ में अपना नाम देखने के लिए सबसे पहले यहाँ क्लिक करें। यहाँ क्लिक करेंगे, इसमें सभी इंफॉर्मेशन दी है कि आपको पीडीएफ कैसे मिलेगा। और यदि आप अपने मोबाइल में टेलीग्राम चलाते हैं तो टेलीग्राम पर सर्च करना है REHLI TECHNICAL, उसमें हमारे चैनल का लोगो मिलेगा, आपको वहां से भी पीडीएफ प्राप्त हो जाएगी। अब फ्रेंड्स बात कर लेते हैं कि आपकी जो सेकंड काउंसलिंग में जिलेवार रैंक है, आपकी हर जिले में जो बावन जिले हैं, बावन जिलों में आपकी क्या रैंक है, तो उसको मैंने इसे एक्सेल में तैयार किया है, आपकी रैंक को तैयार किया है। गूगल फॉर्म भरवाकर हमने आपके 10 जिले जो आपने अपने ही चॉइस से जिले भरे हैं उनमें क्या रैंक आ रही है, कैटेगरी में क्या रैंक आ रही है, और 2.1 अभी मैं अपडेट कर रहा हूं उसके बाद आपकी क्या रैंक आएगी। और इसमें मैंने एक फीचर्स और डाल दिया है कि आपकी टोटल वैकेंसी मिलेगी फर्स्ट प्रथम जिला जो आप चुनेंगे और आपके ही कैटेगरी में, जैसे आप गेस्ट हैं तो आपके ही कैटेगरी में यहाँ आपके टोटल पद दिखने वाले हैं जो डीपीआई ने दिए हैं। जिलेवार रैंक और पीडीएफ सभी के link Q N Q N A वाली इस वाली पोस्ट में आपको सबसे नीचे मिल जाएंगे। यहाँ पर ये हमने सभी लिंक दे रखे हैं। और यदि आपके मन में सवाल है कि ये डेटा जो मैं दिखा रहा हूँ, रैंक दिखा रहा हूँ, वो गलत तो नहीं है, मैं ऐसे ही कुछ फार्मूला लगा के आपको कुछ गलत जानकारी तो नहीं दे रहे हैं। तो आप हमें हमारे टेलीग्राम चैनल पर पर्सनल मैसेज करके कॉल कर सकते हैं, हम आपसे बात कर लेंगे और आपका डाउट जो है क्लियर कर देंगे। इसको समझाने में मुझे एक बड़ा सा वीडियो बनाना पड़ेगा, तब जाकर मैं बता पाऊंगा कि कितनी वर्कबुक मैंने इसमें अरेंज कर रखी है, कितनी सीटें हैं जो मैंने एक साथ लिंक कर रखी हैं, तब जाकर मैं इतना सारा डेटा है जो आप तक पहुंचा पा रहा हूं और बिल्कुल सही सही पहुंचा रहा हूं। इसका भी कोई ऐसा रीजन नहीं है कि मैं व्यूज पाने के लिए ये सब दिखा रहा हूं, ऐसा कुछ भी नहीं है। अब चलते हैं हम 2.1 का अपडेट कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स हम सबसे पहले इस वाली लाइन को ही सुधार लेते हैं, क्योंकि यहाँ जैसे गेस्ट आए तो यहाँ गेस्ट ही दिखना चाहिए, तो हम यहाँ पर फार्मूला लगा है उसको सुधार लेते हैं। तो फ्रेंड्स मैंने यहाँ फार्मूला लगा दिया है, जैसे ही हम यहाँ क्लिक करेंगे तो एनजीएफ आ गया, और जैसे ही यहाँ कोई जीएफ आता है तो ऑटोमेटिकली यहाँ कोई जीएफ का कैंडिडेट आता है या मेल आता है तो ऑटोमेटिकली ही यहाँ का जो डेटा है यहाँ जीएफ हो जाएगा, और यहाँ मेल है तो मेल होगा, फीमेल है तो फीमेल हो जाएगा। अब हमें क्या करना है कि जो हमारी ये वाली रैंक पहले सुधार लेते हैं, यूआर वाली। इसमें हमने कुछ फॉर्मूला इस प्रकार से लगाया है कि हमारे लिए आगर मालवा का और यूआर वाला, ये आगर मालवा यूआर, और यहाँ हम ऊपर जाएंगे आगर मालवा यूआर में क्या रैंक थी उसके लिए हमने ये फॉर्मूला लगा दिया था। और सीट नंबर वन में से सीट नंबर वन में से इस ये वाली रेंज को उठा के इनकी रैंक दिखाई जा रही थी। अब हमें क्या करना है कि हमारे लिए रैंक तो दिखानी, रैंक से तो चाहिए है, अब हमें जेंडर भी चाहिए है और स्टेटस भी चाहिए है। तो अब हम यहाँ क्या करेंगे, सबसे पहले हम जेंडर को ले लेंगे। तो इतना डेटा हम कॉपी करेंगे और इसके बाद से यहाँ पेस्ट करेंगे। अब ये सेम चीज दो हो गई हैं तो उनको हमें हटाना है। यहाँ हमें चाहिए है ये वाली है जी एट, जी एट को हम सिलेक्ट कर लेंगे और सीट वन में से हमें ये जेंडर वाली रो है ना, जो जेंडर वाली रो, इस रो में से ये रो चाहिए है, एस रो चाहिए हमें जेंडर वाली, तो एस टू से एस चाहिए हमें। ये देखिए फ्रेंड्स हमने एस टू से एक, तो हमारा एक काम हो गया है। अब हमारे लिए यहाँ मेल का डेटा मिल गया है। अब हमें ये करना है, यदि जीएफ का कैंडिडेट आता है तो जीएफ ही आना चाहिए। तो फिर से हम इसी वाले फॉर्मूले को इतना कॉपी करेंगे और यहाँ प्रोडक्ट वाला फॉर्मूला है हम तो यहाँ डाल देंगे। अब हमारे लिए यहाँ एफ की जगह है यहाँ इलेवन कर देंगे। और अब हमें ये देखना है स्टेटस कितने नंबर पे है सीट वन में। यहाँ पर सीट वन में स्टेटस वाली जो रो है वो भी है, तो हम यहाँ भी लिख। तो फ्रेंड्स हमने यहाँ दोनों फॉर्मूले लगा दिए हैं। अब हमारा यहाँ मेल भी फैच हो जाएगा और एनजीएफ भी फैच हो जाएगा। तो इस फॉर्मूले को हमें इन सभी कॉलम में एडजस्ट करना है। और ये वाली जो सभी कैटेगरी की है, ये आपको सभी कैटेगरी में आपकी टोटल रैंक दिखाई जा रही है, इसलिए हम इसको साथ छेड़खानी नहीं करेंगे, सिर्फ इसी के साथ छेड़खानी कर रहे हैं, क्योंकि ये डेटा हमारे लिए आप जैसे एनजीएफ की कैंडिडेट हैं और आप मेल हैं तो आपको सिर्फ एनजीएफ मेल का ही डेटा देखना चाहिए, क्योंकि आप जब स्कूलों का चयन करेंगे तो आप, आपके लिए वही सीट मिलेगी जो आपकी कैटेगरी में आपके लिए स्वीकृत। इस फॉर्मूले को हम फटाफट से इन सभी सेल में पेस्ट कर देते हैं। और आज का वीडियो थोड़ा सा लंबा हो गया है, तो आशा करता हूँ आज का वीडियो भी आपको जरूर पसंद आया होगा। और 2.2 की जरूर बहुत जल्द अपडेट लेकर आने वाला हूँ। उसमें हम क्या करेंगे कि आपके जब चॉइस फिलिंग का ऑप्शन आ जाएगा तो हम यहाँ 10 स्कूलों को, जैसे ये जिला रखे हमने 10, इसी प्रकार से हम 10 स्कूलों को गूगल फॉर्म में अपडेट करवाएंगे। वहाँ जब आप 10 स्कूलों का मेंशन कर देंगे, सबमिट होके आएगा डाटा, तो आपके लिए किस कैटेगरी में किस स्कूल में कितने कैंडिडेट ने अप्लाई करने के लिए वहाँ जा रहे हैं, उनका स्कोर क्या है, रैंक क्या है, उनकी स्थिति क्या है, सभी की जानकारी आप तक पहुंच जाएगी। आप बढ़िया तरीके से अपना स्कूल चयन कर पाएंगे, आपको बहुत ज़्यादा हेल्प होने वाली है। इसलिए फ्रेंड्स, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर दें वीडियो को। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।